आज जो हमें स्टड़ी करने वाले हैं सम बिग बिग नमबर्स वाला कुछ बड़ी बड़ी संख्या हैं इन दे ख्लास फॉर्थ मैंथमाजिक यू हर्द नम्बर लाक विच इक्वल तो हंड्रेट थाउज़न देख यू हैं वह बोल रहें कि क्लास फॉर्थ की जो हमारा एक चैप्टर सा फस्ट वाला ठीक है बिल्डिंग विद ब्रिक्स उसमें हमने ब्रिक्स के बारे में पड़ा था तो हमारे देश में लगबग कितनी जो बटे हैं जहां पर क्या बनती है इंटें कितने हैं वो लगबग लिथा है वाम वैसमे वर्र लएक में बिल्क से तो कितनी है वह और अब दोतो कुंने लाफ़ों में और क्या-का कीजिया सुनी है बताओ पॉपुलेशन पॉपुलेशन ओके पेड़ घर घर बहुत तरी चीज़े हो सकती है जो मतलब बहुत ही जादा है एक लाग पैसे मनी के बारे में इसे आपने एक लाग ठीक है राइट दे नमबर वन थाउजन अब वो बोलना है कि तुम एक संख्या लिको one thousand one thousand में किती जीरो होता है three यह हो गया one thousand ठीक हो गया now write one hundred thousand so how many zeros are दे रहे है नमबर one lakh ठीक है अब वो बोलना है कि तुमने हजार में हमरे बस कितनी जीरो है तीन अब वो बोलने हैं कि हमने एक की जगा क्या लिख देना है 100 और 1000 में तो उतने ही 0 है यह कितना हो गया 100 1000 अब देखो यह 1 lakh था और यह 100,000 है इस दोरों में संक्याओं में कोई डिफरेंस है इसका मतलब यह 1 lakh भी बोल सकते हैं और 100,000 भी बोल सकते हैं दोनों एक ही है यह गलत नहीं है देर अरबाव 2 lakh boats in our country हमारे देश में लगबक क्या है 2 lakh नावे हैं half of them are without a motor उन में से जो आधी हैं वो तो बिना motors के हैं what is the number of the boats with a motor अब वो बोलें कि 2 lakh boats हमारे पुरे देश में हैं और उसमें से क्या हैं आधी क्या है? motor वाली है कितनी हो गई हो? 1 lakh कितनी जिरू आएंगे 1 lakh में? 2 lakh ठीक हो गया तो 1 lakh हमारे देश में क्या है? Boats Boats हैं जो कि बिना motor के हैं और 1 lakh क्या है? Motor ठीक हो गया? यह इसका आउसर है About one-fourth of the boats with a motor are big machine boats अब वो बोलने हैं जितनी हमारे पास motor वाली जो boatे हैं अब motor वाली कितनी बोटे हैं हमारे पास? 1 lakh अब उनमें से जो one-fourth है One-fourth क्या है? Big machine boats है बड़ी machine boats है मतलब वो One-fourth जो उनमें से हैं मतलब 1 lakh का one-fourth कितना होता है? 1 lakh का one-fourth 25,000 25,000 Very good कितना? 25,000 ठीक है? यह देखो न इसमें आप ऐसे भी कर सकते हो वैसे तो हम इसको दिमाग से करना है लेकिन हम ऐसे में भी कर सकते हैं इसको One-fourth का मतलब क्या होता? यह होता है One-fourth का मतलब यह है One-fourth हमारा यह वाला portion One-fourth है तो अगर हम एक लाग को डिवाइट करें इन चारों में तो कितने कितने आएंगे इन में? 25,000 25,000 25,000 इसमें आएगा 25,000 इसमें आएगा 25,000 इसमें आएगा इसका मतलब How many thousand machine boards are there? तो कितनी है वो? 25,000 We might wonder about the number of people whose lips are related to fish In all there are about 100 lap fish workers वो बोलना है कि तुमको जानकर आश्चेर क्यों होगा? कि हमारे देश में लगभग कितने लोग हैं ऐसे? 100,000,000 100,000,000 ऐसे हैं जिनकी की जिन्दगी क्या है? मचली से related कामों पर ही depend करती है Who catch fish जो मचली पकड़ते हैं कुछ उनको साफ करते हैं उनको बेचते हैं और कुछ उनके nets और boats को मतलब जो उनके जाल है और जो नावे हैं उनको रिपेरिंग का काम करते हैं We also have name for this big number 100,000,000 is called a crore ठीक है? अब देखो 100,000,000 अब देखो एक लाख में कितने जिरो हैं ये? पांच तो 5,0 हम लगा देते हैं 2,3,4,5 अब इसके हमने क्या लखना है? 100,100 लख दिया अब हमने? अब देखो पढ़ो इकाई, दाई, सेक्रा, हजार, दस, जार, लाग, दस, लाग, दस, लाग, करोर तो इसको हम क्या पढ़ सकते हैं? 100,00,000,000 भी पढ़ सकते हैं और 1, करोर, भी पढ़ सकते हैं क्लियर है? देखो 1s, 10s, 100s, 1000s, 10,000s, 100,000s, 10,000,000s, 10,000,000,000,000,000.000,000,000, mall, Предकि जारा है agree तो एक करोर में किते़ीत है जिरो ओगए? था सेबन जो पाए pengory time कितनी पॉपुलेशन है हमारे देश की लगबग 132 करोड प्राइटिंग नमबर वन करोड डॉन केट लॉस ठीक है तो अब आपको एक करोड लिखना आ गया करोड लिखना तो बहुत की असान है कितनी जिरू लिखने है उसमें साथ जिरू क्लियर है